हेलो एवरीवन, आज जो है हम आपको, जैसे आपने थंबनेल में रीड किया होगा, camera Settings सिखाने वाले हैं Cinematography की। अगर आप एक वेडिंग सिनेमेटोग्राफर है या फिर आप शॉर्ट फिल्म शूट करते हैं, इंडोर में कुछ शूट करते हैं, हर प्रकार में जो है आपको जो है आपका कैमरा में क्या सेटिंग्स रखनी चाहिए Cinematography करते वक्त, उसको आज हम समझेंगे। हमारी ये सीरीज़ चल रही है जहाँ पे हम लोग ने एपर्चर, शटर, आईएसओ जैसे camera Settings से लेकर अभी तक हम लोग ने वीडियोग्राफी की तरफ भी मुड़ा है। तो बहुत सारे एपिसोड्स अभी तक इस सीरीज़ में रहे हैं। अगर आप चाहे वो पूरी सीरीज़ को फॉलो भी करिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक भी करिएगा। अच्छा, अभी मुझे आपको एक बात बतानी है कि Photography Cinematography का बेस है। अगर आप ऑलरेडी एक फोटोग्राफर हो, आपके लिए Cinematography के camera Settings को सीखना बहुत ही आसान है। अगर नहीं हो तो फिर हमारी सीरीज़ में aperture, shutter, ISO, white balance, ये सारी चीज़ों के ऊपर videos बनाए हैं जो आप फॉलो कर सकते हैं, videos को देख सकते हैं। कहने का मेरा कारण ये है कि जब भी आप कुछ शूट करते हैं उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट दो चीज़ें होती है। एक होती है exposure, दूसरा होता है कलर। exposure में उसकी ब्राइटनेस या डार्कनेस, शेडोज़ और हाईलाइट्स डिसाइड हो जाती है, और दूसरा होता है कि भाई कलर कैसे होंगे, ठीक है, उसकी कलर ग्रेडिंग कैसी होगी, उसके कलर्स किस हिसाब से होंगे। अगर आपने आपके कैमरा में ये सारे सेटिंग्स कर दिए Photography या वीडियोग्राफी करते वक्त, तो आपका जो भी आप शूट लोगे वो परफेक्टली आ जाएगा। और ये मेन camera Settings यही होते हैं। तो जब हम लोग Cinematography की तरफ बढ़े तो चार चीज़ें, सबसे पहली चीज़ जो आपको कैमरा में सेट करनी है, पहला आता है आपका एपर्चर, जिसको Cinematography में लोग टी स्टॉप भी कहते हैं और आइरिस भी कहते हैं, ठीक है, डायाफ्राम भी बोलते हैं। सो, सारी चीज़ें फंक्शन वैसे ही करती है। एफ स्टॉप, जैसे हम कहते हैं कि भाई F two point eight, F four, F five point six, cinematography में अगर आप सिनेमा के लेंसेज यूज़ करते हो तो टी स्टॉप कहा जाता है, ठीक है। पर अभी जो है हम लोग एफ स्टॉप के बारे में या टी स्टॉप के बारे में, काम दोनों का सिमिलर ही होता है। टी स्टॉप का थोड़ा सा डिफरेंट कॉन्सेप्चुअलाइजेशन रहेगा, बट अगर आप आउटपुट की बात करो या camera Setting करते वक्त की बात करो, सभी टर्म्स सेम ही हैं। अगर आप सिनेमा लेंसेज यूज़ करते हो, यू नो सुमेर लेंसेज या सिनेमा लेंसेज यूज़ करते हो, तब वहाँ पे टी स्टॉप की एक रिंग दी गई होती है जो आपको रिंग को घुमाना होता है, तो आपका एपर्चर उसमें डिसाइड होता है। अगर आप सिनेमा कैमराज यूज़ करते हो वहाँ पे आइरिस लिखा हुआ रहता है, तो अगर आप आइरिस यूज़ करते हो या फिर अगर आप D S L R mirrorless cameras use करते हो, उसमें एपर्चर और एफ स्टॉप लिखा हुआ रहता है। सारे टर्म्स जो है अलग-अलग दिए हुए हैं, पर मतलब सबका एक ही है, ठीक है। एपर्चर को कैसे यूज़ करना है उसके ऊपर ये वीडियो है, प्लीज़ चेकआउट करिएगा। अच्छे से एपर्चर के फ़ायदे, कैसे उसको यूज़ करना है वो समझाया गया है। तो अगर आपको एक पोर्ट्रेट शॉट लेना है या फिर आपको एक ग्रुप शॉट लेना है, डेकोर का शॉट लेना है, ऑफकोर्स उसमें आप आपका एपर्चर एफ एट एफ इलेवन रखोगे क्योंकि आपको आपको सब कुछ शार्प चाहिए। दूसरा, अगर आप एक पोर्ट्रेट शॉट ले रहे हो, कपल का कोई शॉट ले रहे हो जहाँ पे आपको अच्छा बोका चाहिए, तो अगर वो सारी चीज़ें आपकी रिक्वायरमेंट है तो आप F two point eight, F one point four ऐसे सारे डेप्थ में काम करोगे। ये हो गया आपका एपर्चर, ये पहला सेटिंग रहेगा। दूसरा सेटिंग रहेगा कि भाई शटर स्पीड क्या रखें। इसके पहले की वीडियो में जहाँ पे हम लोगों ने फ्रेम रेट को समझाया था, तो आपको हमेशा फ्रेम रेट के डबल का शटर स्पीड रखना है। फॉर एग्जांपल, आपने अगर फ्रेम रेट 25 फ्रेम्स पर सेकेंड रखी है तो आपको आपका शटर स्पीड वन बाई फिफ्टी रखना है। ये रूल जो है पहले के ज़माने में जो हमारे रोलिंग शटर यूज़ किए जाते थे, वो रोलिंग शटर की जो कैप्चरिंग स्पीड थी, जो रोलिंग शटर जिस हिसाब से घूमता था और लाइट जिस हिसाब से एमिट होती थी और फ्रेम्स जिस हिसाब से रील के अंदर शूट होती थी, उसको ध्यान में रखते हुए कि जो रील में जो फ्रेम्स कैप्चर हो रही है और जो रोलिंग शटर का स्पीड है, उस दोनों को मैच करते हुए हमारा जो एक रूल बना था कि ये था कि जो हमारा फ्रेम रेट होगा उसका डबल हमारा शटर स्पीड होगा। आज के ज़माने में भी वही रूल अप्लाई होता है मिररलेस कैमरा और सिनेमा कैमराज में भी। तो जो भी शटर स्पीड, फॉर एग्जाम्पल आपको स्लो मोशन शूट लेना है, आप हंड्रेड एफ पी एस पे काम कर रहे हो तो आपको टू हंड्रेड या टू फिफ्टी की शटर स्पीड लेनी है, ठीक है, तो वो उसके साथ मैच हो जाएगा। अभी आप कहोगे कि काफ़ी बार सिचुएशन में लाइट बहुत कम रहती है तो शायद आप टू फिफ्टी की शटर स्पीड ना ले सके, तो आपको जो है हंड्रेड का शटर स्पीड लेना चाहते हो या फिर आपको पाँच सौ का शटर स्पीड चाहिए या एक हज़ार का शटर स्पीड चाहिए, आप लीजिए, पर उसमें थोड़ा सा आपको झरकी या थोड़ा सा आपको शेकी मोमेंट दिखेगा जब आप वीडियो देखोगे तब। तो बेहतर है होगा कि आप डबल पे काम करो। अच्छा, अगर आपको लगता है कि बहुत लाइट एंटर हो रही है, लाइट कंट्रोल नहीं हो रही है, बहुत धूप में जैसे बारात शूट कर रहे हो वहाँ पे लाइट कंट्रोल नहीं हो रही है, होता है ये सारा चीज़ें, तब आपको जो है एनडी फिल्टर का इस्तेमाल करना है। न्यूट्रल डेंसिटी फिल्टर एक सिनेमाटोग्राफर की किट में होना चाहिए। अब आपके लेंस के आगे लगा दीजिए, जितनी भी लाइट आ रही है, तेज़ धूप आ रही है, वो आराम से आप जो है उसमें अलग अलग स्टॉप्स दिए गए हैं, आठ स्टॉप का भी आता है, सोलह स्टॉप का भी आता है, आप बस उसको यूज़ करिए और लाइट को कंट्रोल कर दीजिए। तीसरा सेटिंग होता है आईएसओ का। देखो, ये एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। काफ़ी सारे कैमराज जो आज मार्केट में आ रहे हैं वो सारे क्लेम करते हैं low light performance, low light sensitivity के बारे में, क्योंकि हम एज अ वेडिंग सिनेमाटोग्राफर या you know आप जब भी कोई वेडिंग शूट करते हो या इवेंट शूट करने जाते हो, काफ़ी बार डीजे के वक्त या रात के समय में जहाँ पे विदाई हो रही है, ऐसी बहुत सारी ऐसी सिचुएशन होती है जहाँ पे कभी-कभी हमें लाइट की अवेलेबिलिटी काफ़ी कम है, एक ही एलईडी लाइट लेके घूम रहे हैं, ऐसी सारी सिचुएशन हो जाती है। तो यहाँ पे ऑफकोर्स आप आपका आईएसओ बढ़ाओगे, सोलह सौ, तीन हज़ार दो सौ, छः हज़ार चार सौ या बारह हज़ार आठ सौ या जो भी आपको ज़रूरत पड़ती है उतना बढ़ाओगे। ऑफकोर्स आपको थोड़ा सा नॉइज़ आएगा, पर कैमरा की लो लाइट कैपेसिटी कितनी है वो आपको चेक करनी चाहिए। तो अगर लो लाइट परफॉर्मेंस में कैमरा अच्छा यूज़ करता है तो कि वो जो है काफ़ी हद तक नॉइज़ को कंट्रोल कर देता है। अगर वो होता है तो एज अ सिनेमाटोग्राफ़र आपका बहुत काम का है। देखिए Photography में कैसा है ना, अगर उसमें नॉइज़ पकड़ भी लिया तो पोस्ट प्रोसेसिंग में काफ़ी सारी चीज़ें उसमें हम कर सकते हैं ताकि इतना नॉइज़ एविडेंट ना हो, इतना ना दिखे। पर वीडियोग्राफी में भी हम कर सकते हैं, एडिटिंग में, पोस्ट प्रोडक्शन में, पर वो काम बहुत लंबा हो जाता है और काफ़ी बार हमारे पास इतना समय नहीं होता है कि हम इतना सारा पोस्ट प्रोसेसिंग करें। बेहतर है कि आप कम से कम आईएसओ में काम किए। इसके अलावा इसके बाद का पॉइंट होता है कि नेटिव आईएसओ क्या होता है। देखिए जब आप सी लॉग पर काम करते हैं, कैमरा के अंदर एक ऑप्शन है सी लॉग का, उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया था कलर ग्रेडिंग का, इस यहाँ पे मेंशन किया गया है। जब आप सी लॉग की बात करते हो ना, तो सी लॉग में आपके पास एक ऑप्शन रहता है जहाँ पे आपको L two hundred, L four hundred, L eight hundred वहाँ पे I S O के आगे लिखा हुआ रहेगा। इसका मतलब है कि ये आपके कैमरा का नेटिव I S O है। इसको इसको समझिएगा। उसमें लिखा है कि अगर आप 800 के ऊपर के I S O पे काम करोगे, ठीक है, अगर आप 800 के बदले 1600 के I S O पे काम करोगे या 3200 के I S O पे काम करोगे तो फिर आपको कैमरा में नॉइज़ पकड़ेगा। पर अगर आपके पास ऐसा कैमरा है जो ड्यूअल बेस I S O है, ड्यूअल गेन आउटपुट है, डी जी ओ है, ठीक है, ड्यूअल गेन ऑप्टिमाइज़र, ऐसा डी जी ओ वाला कैमरा, जैसे आर फाइव सी का कैमरा डी जी ओ है कैनन का, तो उसमें क्या होता है, आप 800 के I S O के ऊपर और 3200 के I S O के ऊपर अगर आप काम करते हो तो सारा नॉइज़ चला जाएगा। मतलब अगर आप 3200 के I S O के ऊपर काम करना चाहते हो फिर भी आपको नॉइज़ आपके वीडियो में नहीं आएगा। पर बीच में मतलब जैसे 2500 का I S O रहेगा या you know 2000 का I S O रहेगा, वहाँ पे आपको नॉइज़ आएगा। तो कहने का ये है कि ये भी आपको चेक करना होता है कि अगर आप जो भी शूट कर रहे हो, चाहे देखो मैं कैनन यूज़र हूँ इसीलिए मुझे कैनन का ज़्यादा पता है, ज़्यादा उसके कैमरा को मैं यूज़ करती हूँ। आप दूसरी कंपनी जैसे कैनन के अलावा दूसरी तीन कंपनी है, जैसे सोनी है, नाइकॉन है और फूजी है, तीनों में यही चीज़ आपको चेक करनी है कि अगर आप लॉग में शूट कर रहे हो तो लॉग में नेटिव I S O क्या दिया गया है। नेटिव I S O आपको खास करके चेक करना है, क्योंकि अगर आपने लॉग में शूट करते वक्त, सी लॉग में शूट करते वक्त अगर आपने आपका नेटिव I S O बहुत बढ़ा दिया, मतलब 400 I S O के बदले 800 I S O के अगर आप काम कर रहे हो, तो फिर जो आप शूट ले रहे हो उसमें बहुत ज़्यादा ग्रेन्स आएगा।
और वो ग्रेन्स कंट्रोल नहीं होगा, बहुत नॉइजी वीडियो आएगा। और वो अगर आप 800 आई एस ओ पे भी काम कर रहे हो तो भी आपको नॉइज़ बहुत दिखेगा। तो हर कैमरा का ना एक नेटिव आई एस ओ होता है जिस पे आपको काम करना है अगर आप सी लॉग पे काम करते हो तो। अगर आप ई ओ एस स्टैंडर्ड पे या फिर न्यूट्रल पे काम करते हो तो ये लागू नहीं होता है। उसमें आप लो लाइट सेंसिटिविटी में जितना कैमरा आपको सपोर्ट करता है उतना आप उसमें यूज़ कर सकते हो। इसके बाद का जो सेटिंग होता है चौथा, देखिए ये तीन जो सेटिंग मैंने आपको समझा है वो exposure ट्रायंगल को सेट करते हुए है। पोर्ट्रेट शॉट ले रहे हो, पोर्ट्रेट में आपको टू पॉइंट एट का पीछे बोके बोके मिल रहा है, आपका जो सब्जेक्ट है उसके ऊपर लाइट काफ़ी आ रही है, शटर स्पीड आपने फ्रेम रेट अगर आपका सौ था शटर स्पीड आपने दो सौ रखी, आई एस ओ आपने सौ ही रखा, और चेहरे के ऊपर आपने को अगर लगे कि भाई और भी लाइट आ रही है तो आपने एन डी फिल्टर लगा दिया। ऐसे हर अलग सिचुएशन के हिसाब से आपको ये तीनों exposure को सेट करना है, कंट्रोल करना है। ऐसे आपको हर जगह पे जो है विदाउट नॉइस काम करने को मिलेगा। एक बार ऐसी सिचुएशन आ गई थी कि हम लोग एक ट्राम का वीडियो ले रहे थे जहाँ पे रात के समय में अगर हमको शूटिंग करना है, रात के समय में अगर हमें एक प्री वेडिंग शूट करना है तो वहाँ पे लोग सी लॉग में शूट तो करते हैं पर आई एस ओ सोलह सौ कर देते हैं, तीन हज़ार दो सौ कर देते हैं। मेरे पास कैनन का आर थ्री है और अगर मैं तीन हज़ार दो सौ आई एस ओ पे काम करूँगी तो ग्रेन्स पकड़ेगा, क्योंकि उसमें लिखा गया है चार सौ आई एस ओ नेटिव है, आठ सौ आई एस ओ नेटिव है, ठीक है, वहाँ तक ही आप काम कर सकते हो। तो हमने क्या किया, हम लोगों ने बहुत सारी लाइट्स वहाँ पे लगाई थी जिसकी वजह से जो भी हम शूट ले रहे थे उसमें कोई भी प्रकार का नॉइज़ हमें नहीं मिला। तो ये चीज़ों का ध्यान एज एन ऑपरेटर आपको रखना पड़ेगा जब आप camera Settings कर रहे हो तब। इसके बाद का पॉइंट होता है आपका कलर टेम्परेचर। देखिए केल्विन और टिंट ये दो चीज़ें होती है, ठीक है। अगर आप केल्विन के कॉन्सेप्ट को समझे नहीं हो तो एक वीडियो है हमारा डेडिकेटेड केल्विन के कॉन्सेप्ट पे है, आप उसको खास चेकआउट करिएगा। और टिंट जो होता है वो सिनेमा कैमराज में होता है, ठीक है। तो अगर आप आर फाइव सी का कैमरा देख लो उसमें टिंट भी दिया गया है। अगर आप कंज्यूमर कैमरा मतलब R three, R eight, R seven, R six mark two ये सारे कैमराज में जाते हो, वहाँ पे वाइट बैलेंस शिफ्ट का ऑप्शन दिया है। वाइट बैलेंस शिफ्ट क्या है उसके ऊपर भी एक वीडियो बनाया है, आप खास चेकआउट कर सकते हो। तो देखो कोई भी अगर सिचुएशन है जहाँ पे आपको आ, कोई जैसे वार्म टोन या ब्लू टोन को सेट करना है, वो आप केल्विन से कर लोगे, और टिंट से आप पर्पल और ग्रीन मतलब मजेंटा और ग्रीन टोन को सेट कर पाओगे। वाइट बैलेंस शिफ्ट में आप जो है रेड, ग्रीन, ब्लू ये तीनों कलर्स को आप जो है सेटिंग कर पाओगे। तो कहने का ये है, उसकी खास आप videos देखिएगा जिसमें आपको जैसे आप Photography में टेम्परेचर सेट करते हो एग्जैक्टली वैसे आपको Cinematography में करना है। Cinematography में हालांकि सी लॉग का ऑप्शन रहता है और सी लॉग का ऑप्शन आपको कलर ग्रेडिंग करने में हेल्प करता है, जो चीज़ Photography में नहीं होती है।
सी लॉग क्या है, कैसे फंक्शन करता है, उसके बारे में हम विस्तार में आगे चल के बात करेंगे। पर सी लॉग, अगर आप लॉग फाइल, सोनी का एस लॉग होगा, नाइकॉन का एन लॉग है, अगर आप लॉग फाइल में शूट करते हो तो फिर आपको जैसे मैंने कहा आईएसओ का ध्यान रखना है और कौन से लॉग में शूट कर रहे हो, लॉग वन में शूट कर रहे हो, लॉग टू में शूट कर रहे हो, लॉग थ्री में शूट कर रहे हो, उसका आपका ध्यान रखना है। और अगर आप लॉग में शूट कर रहे हो तो आपको लाइट ज़्यादा चाहिए, तो आपको ज़्यादा लाइट्स कैरी करके लेके जानी है, चाहे वो प्री वेडिंग शूट हो या फिर कोई वेडिंग शूट हो। ध्यान रखना है कि वेडिंग शूट में ऐसी जगह और रहती है जहाँ पे लॉग एप्लीकेबल नहीं है, क्योंकि उसमें आईएसओ की लिमिटेशन है। तो अगर आप लो Lighting वाले वेडिंग में जा रहे हो, बैंक्वेट हॉल वाली वेडिंग में जा रहे हो, लॉग में काम करोगे तो फिर आपको तकलीफ़ बहुत होगी पोस्ट प्रोडक्शन में, तो इसका आपको ध्यान रखना है। इसके आगे हमारा और एक सेटिंग रहता है कि एम पी फोर में शूट करना है या एम ओ वी में शूट करना है। हम काफ़ी लोग जानते हैं कि एम ओ वी में जो हायर फाइल साइज़ क्वालिटी रहती है वो ज़्यादा आपको क्वालिटी अचीव होगी। अगर आप वीडियो देखोगे तो आपका वीडियो व्यूइंग एक्सपीरियंस ज़्यादा बेहतर होगा। एम ओ वी का इतना ही है कि वो फाइल साइज़ बहुत लेता है और काफ़ी लोगों के पास एम ओ वी का व्यूअर नहीं होता है। मतलब हम लोग ने क्लाइंट को एम ओ वी फाइल दी तो काफ़ी बार अपने कंप्यूटर में या लैपटॉप में वो लोग प्ले नहीं कर पाते, क्योंकि उनके सिस्टम में एम ओ वी फाइल खुलने के जो स्पेक्स स्पेक्स रहती है, स्पेसिफिकेशंस रहती हैं, वो नहीं है। इसीलिए प्रेफर करते हैं हम क्लाइंट को एम पी फोर में दे दें। पर अगर आपको एम पी फोर में भी सबसे हाईएस्ट रेजोल्यूशन में काम करना है तो आप एम ओ वी में शूट करिए, एडिट करिए, और जब आप रेंडर मार रहे हो तो रेंडर आप एम पी फोर में मार के दीजिए, जिसकी वजह से एम पी फोर में भी आपको एम ओ वी की बहुत ही अच्छी क्वालिटी देखने को क्लाइंट को मिलेगी। तो देखिए एम पी फोर का जो फाइल रहता है वो भी एक ऐसा फाइल साइज़ है कि ऑफकोर्स हर जगह पे खुल जाता है, पर वो एक कंप्रेस्ड फाइल रहता है। जैसे Photography करते वक्त जेपेग रहता है ना, आ, मतलब एक कंप्रेस वर्जन रहता है रॉ के सामने, वैसे ही M P four, M peg four एक कंप्रेस्ड फाइल रहता है जो कैमरा से निकलता है। तो जितना आप उसको एडिट करोगे उतना जो है उसका क्वालिटी फिर कम होता जाता है उसके अंदर जब आप एडिटिंग करते हो। तो एम पी फोर प्रेफरेबल रहता है, कम साइज़ में काम हो जाता है। अगर आपको बहुत सारा शूटिंग करना है, ज़्यादा एडिटिंग में टाइम नहीं निकालना है और जल्दी से शूट कर, मतलब अगर आप ट्रेडिशनल वीडियो वेडिंग का शूट कर रहे हो या फिर आप इंटरव्यू वगैरह शूट कर रहे हो जहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, तो आप एम पी फोर में काम करिए। पर अगर आप सिनेमेटिक ट्रेलर वगैरह बना रहे हो, प्री वेडिंग के वीडियो वगैरह बना रहे हो, तो एम ओ वी में काम करोगे तो ज़्यादा बेहतर है। कैमरा के अंदर अगर आप आर फाइव सी देखोगे उसमें रॉ रिकॉर्डिंग भी होती है, आर थ्री में भी रॉ रिकॉर्डिंग है। रॉ रिकॉर्डिंग का मतलब है कि जैसे हमारी Photography में जैसे हमारा रॉ और जेपेग का डिफरेंस रहता है, उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है। तो रॉ में ऑफकोर्स आपको हायर बिट रेट मिलता है, ज़्यादा कलर्स मिलते हैं, ज़्यादा डिटेल्स मिलते हैं। पोस्ट प्रोडक्शन में अगर आप एडिटिंग करते हो तो भी उसका कोई भी फ़ोटो फटता नहीं है, अच्छा खासा उसकी क्वालिटी बाहर आती है जब आप रॉ में शूट करते हो। जेपेग में अब वो फाइल कंप्रेस होके रेडी होके आ जाती है।
राइट। तो इसीलिए जो है आपको हमेशा रॉ में शूट करना चाहिए Photography करते वक्त। यही चीज़ वीडियो में अप्लाई करने के लिए भी है। वीडियो में भी अब जो है आपको रॉ फाइल रिकॉर्डिंग भी मिलती है, तो उसमें शूट करोगे और उसमें एडिट करोगे, ऑफकोर्स फाइल साइज़ ज़्यादा लेगा, पर आपको एडिटिंग जब आप प्रीमियर पे करोगे तो बहुत ही सीमलेस एडिटिंग, जैसे आप लाइटरूम और फोटोशॉप यूज़ करते हो फोटोग्राफ्स के लिए, वैसा ही आप प्रीमियर में उतनी अच्छी क्वालिटी का एडिटिंग कर पाओगे। सो, अगर आपको ये समझना है कि फ्रेम रेट कैसे सेट करते हैं, फ्रेम रेट क्या होता है, उसको जो है हम लोग ने इसके पिछले वीडियो में बहुत अच्छे से समझाया था, प्लीज़ चेकआउट करिएगा, बहुत ही विस्तार में समझाया था। इसके बाद होता है कि हम लोग को आई सिलेक्ट करना चाहिए या पी सिलेक्ट करना चाहिए, इंटरलेस या प्रोग्रेसिव, ठीक है। प्रोग्रेसिव मतलब पी, मतलब fifty P, sixty P, one twenty P, ये जो पी है ना, पी का मतलब है प्रोग्रेसिव। जब भी आप शूट करते हो तो कैमरा के अंदर जो डिटेल्स रिकॉर्ड होती है वो तुरंत जो रिकॉर्ड होके जो फाइनल फाइल बनती है, मतलब आपका पूरा वीडियो एक ही साथ रिकॉर्ड हो रहा है। जैसे फ़ोटो जब हमारा रिकॉर्ड होता है, कैसे एक बार में फ़ोटो रिकॉर्ड होता है, वैसे वीडियो में अगर आप प्रोग्रेसिव पे शूट करते हो तो एक फ्रेम में पूरी की पूरी फ्रेम वो ग्रैब करता है, जो भी शूट कर रहा है वो तुरंत ग्रैब करता है। प्रोग्रेसिव में पूरा का पूरा सेंसर वो ग्रैब करने की कोशिश करता है। इंटरलेस में जो आई है, मतलब fifty I, sixty I, one twenty I, ये जो आई है, आई का मतलब है इंटरलेस। मतलब अब जो वो अब जो वो रिकॉर्ड करता है, सेंसर रिकॉर्ड करता है, तो वो लेस के फॉर्मेट में रिकॉर्ड करता है। मतलब पहली लाइन, दूसरी लाइन, तीसरी लाइन, चौथी लाइन, फिर वापस पहली लाइन, दूसरी लाइन, तीसरी लाइन, चौथी लाइन, ऐसे लाइन के फॉर्मेट में वो रिकॉर्ड करता है, जिसकी वजह से जब वो कैमरा पैन करता है, आपने देखा होगा वो लाइन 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 आता है, है ना, वो एक लाइक थोड़ी सी लाइन जैसा आ जाता है जब वो कैमरा पैन करता है तब, तो वो जो लाइन्स है वो इंटरलेस के कारण होता है। इंटरलेस हमेशा लोअर वर्जन है, जो पहले के टाइम पे हमारे एच डी के टीवी होते थे वो इंटरलेस में होता था, और अब जो हमारे टीवी है और अब जो हमारी क्वालिटी है वो प्रोग्रेसिव में ज़्यादा बेहतर है। ट्राई करिए आप हमेशा प्रोग्रेसिव में काम करें और इंटरलेस में काम ना करें। ब्रॉडकास्टिंग का कोई काम रहेगा, लाइव कुछ काम करना रहेगा, वहाँ पे आप इंटरलेस काफ़ी बार ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि लाइव में आ, सारे कैमरास को मिक्स करने के लिए और लाइव सेटअप से डायरेक्ट ब्रॉडकास्ट करने के लिए इंटरलेस कोई कोई जगह पे प्रेफर्ड रहता है, इसीलिए इंटरलेस का ऑप्शन दिया गया है। और ऑफकोर्स इंटरलेस का साइज़ थोड़ा सा कम पड़ता है कंपेयर टू प्रोग्रेसिव, पर अगर आप सिनेमैटिक वगैरह ये सब काम कर रहे हो, प्रोग्रेसिव सबसे बेहतर होता है। काफ़ी सारे कैमराज में जो सिनेमा कैमराज हो गए, जो कैम कॉर्डर्स होंगे, वहाँ पे आपको ऑप्शन दिया गया रहता है X A V C, A V C H D. ये सब क्या होता है ना कि जो सोनी का रहेगा तो एक्स ए वी सी पे काम करो, A V C H D में काम करो, कैनन का ऐसा कुछ रहेगा। तो ये जो कैनन का A V C H D है या सोनी का एक्स ए वी सी है, ये क्या है ना, ये कैमरा के फाइल फॉर्मेट्स है। जैसे कि आपको पता है कि एम टी एस का फ़ाइल रहेगा ना, डॉट एम टी एस, तो वो पैनासोनिक का कोई कैमरा रहेगा। ऐसे ही ना हर कंपनी अपना जो है एक फ़ाइल फॉर्मेट बना रही है कि कैनन का ये फ़ाइल फॉर्मेट है, एक्स ए वी सी का फ़ाइल फॉर्मेट है, ठीक है। फिर अगर आप सोनी से शूट कर रहे हो तो वो वाला अपना A V C H D का फ़ाइल फॉर्मेट है। तो तुरंत पता चल जाता है कि ये जो कैमरा का क्वालिटी है वो सोनी से आया है और सोनी वालों ने इसको डेवलप किया है या कैनन वालों ने इसको डेवलप किया है। तो उससे आप ज़्यादा कंफ्यूज ना होइए। वो एक बस एक स्ट्रीमिंग का उन्होंने नाम दिया है, स्ट्रीम करने के लिए या अपना फ़ाइल फॉर्मेट बनाने के लिए उन्होंने अपना एक नाम दिया है जो आपको सिलेक्ट करना है अगर आप रॉ में काम नहीं कर रहे हो तो। रॉ में वो सिर्फ रॉ ही लिखते हैं, रॉ के अलावा अगर आप काम करते हो तो आपको इस फाइल फॉर्मेट में शूट करना है। तो ये सारे camera Settings, Photography को की Lighting की नॉलेज, कंपोजिशन की नॉलेज, ऑफकोर्स हमारे जो camera Settings की नॉलेज है वो तो है ही। जब आप वीडियो में काम करते हो तो ये सारे चीज़ों का पहली चीज़ होती है जो आपको कैमरा में सेट करनी होती है। जैसे ही मेरे हाथ में कैमरा आता है मैं ये पहली सारी चीज़ें सेट कर देती हूँ ताकि मेरा वीडियो का काम अच्छे से हो जाए। अच्छा, वीडियो में मेनली एक चीज़ होती है जब हम लोग हैंड हेल्ड शूट करते हैं as a wedding videographer, photographer, आप अगर वीडियो सिनेमैटिक ले रहे हो, हैंड हेल्ड शूट कर रहे हो तो डिजिटल आई एस का ऑप्शन रहता है, मूवी डिजिटल आई एस का ऑप्शन रहता है, फाइव एक्सिस स्टेबलाइजेशन रहता है, मतलब आप चलो फिरो या अपने कैमरा को घुमाओ, जो हमारा हैंड मोमेंट रहता है या बॉडी मोमेंट हमारा हो जाता है, जो झर्क झरकी वीडियो जो आता है, शेकी वीडियो जो आता है, वो अगर आप मूवी इमेज स्टेबलाइजेशन ऑन करते हो तो वो नहीं आएगा। मूवी इमेज स्टेबलाइजेशन का मतलब है कि इनबिल्ट कैमरा जो है जो भी शूट करता है उसको थोड़ा सा क्रॉप करता है पर उसको पूरा स्टेबलाइज करके देता है, मतलब आपको कोई भी वीडियो हिला हुआ आपको नहीं दिखेगा। तो ये जो आपको मैंने सारे सेटिंग्स बताए, ये सारे सेटिंग्स जब कैमरा आता है मैं पहले इसको सेट कर देती हूँ और उसके बाद उसको वीडियो शूट करना शुरू करती हूँ। तो आप भी ये सारे चीज़ों का ध्यान रखिएगा जब आप Cinematography करें। और अगर आपको इसको और डिटेल में समझना है और डिटेल में हर एक camera Setting को सिखाना है, सीखना है, तो फिर आप हमारा एक कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। वो जो कोर्स है वो पेड कोर्स है और वो उन्हीं के लिए है जिनको एकदम डिटेल में सिनेमेटोग्राफ़र या फोटोग्राफर बनना है। अगर आपकी हॉबी वगैरह है तो हमारा ये चैनल पे आप आराम से सीख पाओगे। कुछ कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने तो हम तो बैठे ही है, हम इतना सारा सिखाते ही है चैनल पे, पर अगर आपको और डिटेल में सीखना है तो और पूरा कोर्स करना है तो श्योरली आप हमारा ये कोर्स रजिस्टर करवा सकते हो। ये एक ऑनलाइन कोर्स है। अच्छा, और ऑफलाइन हमारे वर्कशॉप्स होते हैं जो आप चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो। हर महीने थोड़े थोड़े वर्कशॉप्स देश भर में होते रहते हैं, तो आप उसमें भी रजिस्टर करवा सकते हो। उसकी एडवर्टाइजमेंट आपको इंस्टाग्राम वगैरह से आती रहेगी। So thank you so much everyone. I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया हो। Thank you so much, see you soon.